मेहनत इतनी खामोसी से करनी चाहिए कि आपकी सफलता सोर मचा दे अगर Adobe Systems के CEO पदमस्टी शांतनु नरायन के लिए ये बात कही जाए तो गलत नहीं होगी असल में दोस्तों जो चीज सांतनु नरायन को आज इतना ज़्यादा काम्याब बनाती है वो है उनका वीजन, उनकी मेहनत, काम के प्रती उनकी लगन वो इमानदारी सही मायनों में देखा जाए तो शांतनु नरायन एक बेहत सिंपल और डाउन टू अर्वर्थ इंसान है जो अपने काम से प्यार करते हैं वो हमेशा हर एक चीज लॉंग टर्म को ध्यान में रख कर ही करते हैं और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको शांतनु नरायन की इसी इंस्पाइरिंग कहानी के साथ-साथ उनकी पर्सनल लाइफ और अचीवमेंट्स के बारे में भी बताने वाले हैं दोस्तों अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें शांतनु नरायन का जन 27 मई 1963 को हैदराबाद के एक संपन परिवार में हुआ था उनकी मा अमेरिकन लिटरेचर की प्रोफेसर थी जबकि उनके पीता एक प्लास्टिक कमपनी के मालिक थे शुरुआत में वो एक जनरलिस्ट बरना चाहते थे लेकिन उनके पैरेंट्स ने उन्हें इसके बजाए इंजिनिरिंग की पढ़ाई करने की चला दी हैदराबाद पबलिक स्कूल से शुरुआती पढ़ाई करने के बाद नरायन ने उस्मानिया इन्वस्टी हैदराबाद से इलेक्ट्रोनिक्स एंड कम्मिनिकेशन में इंजिनिंग पूरी की और आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका चले गए जहां उन्होंने बालिंग ग्रीन इस्टेट इन्वस्टी ओहियो से कम्प्यूटर साइंस में मास्टर्स कम्प्लीट करने के बाद कैलिफोर्निया इन्वस्टी के हास स्कूला बिजनस से एंब्या की पढ़ाई पूरी की शांतनू की साधी उनके कॉलेज फ्रेंड रेनी से हुई है और वो अपने दो बेटे स्रवर्ड और अरजुन के साथ कैलिफोर्निया के एक सहर पहलो अल्टो में रहते हैं नरायन ने अपने कैरियर की शुरुवाद 1986 में कंप्यूटर कंट्रोल सिस्टम बनाने वाली एकी स्टार्ट अप कंपनी मेजरेक्स आटोमेशन से करने के बाद एपल चले गए और वहाँ 95 तक कई सीनियर पोजीशन्स पे काम किया एपल के बाद उन्होंने सिलिकॉन ग्राफिक्स कंपनी में अपनी खुद की एक कंपनी पिक्टरा बनाई जो डिजिटल फोटो शेरिंग के कांसेप्ट पे काम करती थी दरसल उनकी दूरदर्शिता की वज़ा से एहसास हो गया था कि आने वाला समय इंटरनेट और डिजिटल डेटा प्रोसेसिंग का है उन्होंने इसे आउसर की तरह देखा और लोगों को एनलाग कैमरा और मैनूल डाकुमेंटेशन का विकल्प देने के लिए एक बड़े प्लेटफार्म की तलास करने लगे और यह तलास पूरी हुई 98 में जब उन्होंने एडोबी सिस्टम्स को वाइस प्रेसिडेंट के रूप में ज्वाइन किया हलाकि 9 साल की कड़ी मेहनत के बाद 2007 में उन्हें ब्रूस चीजन की जगा एडोबी सिस्टम्स का CEO बनाया गया दोस्तों एडोबी सिस्टम्स एक सौफ्टवेर कमपनी है जिसकी शुरुवात जान वारनाक और चाल्स गेसके ने 82 में की थी कमपनी का नाम उन्होंने अपने घर के पीछे बहने वाली एक छोटी सी नदी एडोबी के नाम पर रखी थी और कमपनी का लोगो भी उन्ही की वाइफ मारवा वारनाक ने डिजाइन की थी दरसल ये दोनों फाउंडर्स पहले जीराक्स कॉर्पोरेशन के रिसर्च टीम का हिस्सा थे और उन्होंने अपनी खुद की कमपनी बना कर एक बहुत ही शक्तिसाली कमप्यूटर लेंगेज पोस्ट स्क्रिप्ट डिजाइन की जो प्रिंटर को इलेक्ट्रोनिक पेज की लेयाउट को डिस्क्राइब करता है वैसे अगर देखा जाए तो आज एडोबी का इमेज एडिटिंग इंडस्ट्री में दबदबा है और आप भी अपनी लाइप में मोबाइल, लैप्टॉप, कम्प्यूटर्स पर एडोबी के अप्लिकेशन जरूर यूज करते होंगे लेकिन एक समय था जब एडोबी के पूरे पैक का इस्तमाल करने के लिए काफी बड़ी रकम अदा करनी परती थी जो कि सब के लिए पॉसिबल नहीं था शांतनू के लीडर्शिप में कमपनी का रेवन्यू बढ़ता गया और एडोबी 100 बिलियन डॉलर्स के मार्केट कैप को क्रॉस करते हुए फार्चून 400 के लिष्ट में शुमार होने के साथ ही फोब्स के Most Innovative Company की लिष्ट में भी अपनी जगा बना लिया शांतनू नरायन के कद का अनुमान हम इसी से लगा सकते हैं कि 2011 में अमेरिका के प्रेसिडेंट बराक ओबामा ने उन्हें अपने Management Advisory Board का सदस एपॉइंट किया था और अभी भी वो US-India Strategic Partnership Forum के Vice President है शांतनू ने Fortune Business of the Year और Times Global Indian of the Year के लिस्ट में भी अपनी जगा बनाई है उनके बहतरीन कामों की वज़ा से 2019 में उन्हें राष्टपती रामनात कोविंद के द्वारा पदमसरी पुरसकार से भी नमाजा गया अब आज की अगर बात की जाए तो इस समय शांतनू नरायन की नेट वर्थ लगबग 2000 करोर रूपीज के आसपास है और साथ ही उनकी annual salary लगबग 290 करोर रूपीज के आसपास है आगे भी इसी तरह की inspiring वीडियो को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को दबाना ना भूले आपके बहमुले समय के लिए धन्यवाद